शंका समाधान भावना योग प्रवर्तक तरुणाई के प्रखर प्रवक्ता परम पूज्य गुरुवर मुनि श्री 108 Praman SagarJi Maharaj की जय जय जय। परम पूज्य मुनि 108 श्री अरे सागर जी महाराज की जय जय जय। प्रिय बंधुओं, तीर्थराज श्री सम्मेद शिखर शाश्वत सिद्ध भूमि की तलहटी में स्थित गुणायतन परिसर में यहाँ उपस्थित सभी श्रद्धालुओं एवं देश विदेश से जुड़े हुए सभी श्रोताओं का जो घर बैठे आज के इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण पारस चैनल के माध्यम से देख सुन रहे हैं, उन सभी का गुणायतन और सेवायतन परिवार की ओर से मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूं। सम्मानीय बंधुओं, शंका समाधान का ये कार्यक्रम जो कई वर्षों से अनवरत प्रसारित हो रहा है, पूज्य गुरुवर 108 Praman SagarJi Maharaj की असीम अनुकंपा और आप हम सभी भव्य जीवों के पुण्य का प्रतिफल ही है। निशंकित, निकांक्षित आदि 8 गुणों की वृद्धि में सहायक ये शंका समाधान का कार्यक्रम जो हमारे सच्चे देवसाध गुरु के प्रति श्रद्धा में वृद्धि का हेतु है, गुरुवर द्वारा किया गया समाधान जन जन के मानस में आलोकित होने लगता है। प्रिय बंधुओं, आज आपकी शंकाओं प्रश्नों के समाधान हेतु मैं आपको आमंत्रित करूं। इसके पूर्व इस पावन पवित्र मंच पर विराजमान द्वय मुनिराजों के मंगल आशीर्वाद के लिए हम सभी पूज्य गुरुवर के पवित्र चरणों में त्रिबार नमोस्तु निवेदित करते हैं। हे गुरुवर, हे स्वामी, हे भगवान, नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। अब मैं आज प्रथम प्रश्न के लिए आमंत्रित करता हूं। अच्छा हाँ, सबसे महत्वपूर्ण बात, आज गुणायतन से जिन्होंने अपने को जोड़ा है श्रीमान प्रवीण कुमार सिंघई, श्री मयंक जी सिंघई, अगर वो उपस्थित हैं तो मंच पे पधारें। आपका सम्मान गुणायतन परिवार करना चाहता है। आपको आपके सम्मान के लिए श्रीमती मंजू जी सेठी और चलिए अगले क्रम में श्रीमान डॉक्टर अरविंद जी दिवाकर, श्रीमती नीता दिवाकर, नितिन प्रशंसा, एलिना, डॉक्टर चक्र जी, डॉक्टर नाजुक जी दिवाकर, ललितपुर। आपने निर्माण मित्र में अपने का अपना योगदान दिया है। स-, गुणायतन परिवार आपका बहुत बहुत करतल ध्वनि से हार्दिक अभिनंदन करता है, स्वागत करता है। आपका स्वागत करने के लिए मैं सादर आमंत्रित करता हूं गुणायतन परिवार के सीईओ श्रीमान सुभाष जी और श्रीमती पूनम जी। अगले क्रम में निर्माण निधि से निर्माण मित्र के लिए जिन्होंने अपना योगदान दिया है श्रीमती अर्चना अरुण पाटिल सांगली, आपने ऑनलाइन स्वीकृति प्रदान की है। हम बहुत हर्ष के साथ आपके पुण्य की सराहना करते हैं। उसके बाद निर्माण सारथी में श्रीमती कमल देवलसी, श्री विवेक बंसत देवलसी, श्रीमती अनीता वी देव, अ, दीपक देवलसी अमरावती, आपसे अनुरोध है आप कृपया मंच पे पधारें। और सूत्रधार में अनुपस्थित हैं। उसके बाद सूत्रधार में श्री सत्य प्रकाश जी, श्री आशुतोष जी बम्बई, आपने सूत्रधार से अपने को यो-, अपना योगदान दिया है। साथ ही बड़े हर्ष के साथ अवगत कराना चाहते हैं श्री योगेंद्र जी, श्रीमती सुनीता जैन जी मुरैना मध्य प्रदेश से आपने स्वर्ण का दान दिया है, अपनी रिंग आपने दान दी है। बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत अनुमोदना। इसके बाद प्रथम प्रश्न के लिए मैं आमंत्रित करता हूं, सादर आमंत्रित करता हूं विक्रांत जी चौधरी सागर। आज आपके वैवाहिक कार्यक्रम की 25वीं वर्षगांठ है। आज आपने निर्वाण लाडू का सौभाग्य भी प्राप्त किया और विधान भी यहाँ गुणायतन में विधान भी किया, शांति धारा भी आपने की। बहुत बहुत आपके पुण्य की सराहना, अनुमोदना। आप अपना प्रश्न रखिए। और अगले क्रम में, अगले क्रम में प्रश्न के लिए मैं आमंत्रित करता हूँ श्रीमान अनिल कुमार जैन टीकमगढ़ से, तैयार रहेंगे।
महाराज जी के चरणों में त्रिबार नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। महाराज जी, मेरा प्रश्न ये है कि आज की व्यवहारिकताओं में एक चीज़ देखने को मिल रही है कि समय, समय का कैसा मोड़ है, रात दिन की दौड़ है, खुश रहने के का समय नहीं, बस खुश दिखने की होड़ है।
वाह।
महाराज जी, ऐसा क्यों हो रहा है?
<laughs> खुश रहने का समय नहीं, खुश दिखने की होड़ है। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा केवल इसलिए हो रहा है कि आज का समय ब्रांडेड की तरफ झुक रहा है, समझ गए? अब लोग अच्छा पाना चाहते हैं, अच्छा दिखना चाहते हैं, अच्छा करना और अच्छा बनना नहीं चाहते। काश खुश दिखने की होड़ की जगह खुश रहने की होड़ हो जाए तो जीवन का काया पलट हो जाए। हमें अंदर से खुश रहने की कोशिश करनी चाहिए। हमारे मन में जो खुशी है वो बड़ी उथली हो गई। हम अपनी खुशी को दूसरों पर अवलंबित कर दिए। हमारा, हमारी जो खुशी है वो अभिप्रायगत खुशी है। काश वो अनुभूतिगत खुशी होती। हम अपने आप को खुश मान लेते हैं पर खुश रहते कम हैं। काश हम अपने आप को खुश मानने की जगह खुश रहने और रखने की सामर्थ्य बनाते हैं। ये तब संभव होगा जब हम औरों की जगह अपनी तरफ देखेंगे। अगर हम अपनी तरफ देखने के आदी और अभ्यासी हो जाए तो हमारे सामने किसी प्रकार की कठिनाई नहीं, लेकिन हम अपनी जगह औरों की तरफ देखेंगे तो सिवाय कठिनाई के और कुछ भी नहीं। मैंने कहा अनुभूति की खुशी और अभिप्राय की खुशी में क्या अंतर है। एक आदमी नंगे पांव चल रहा है और एक आदमी ब्रांडेड जूता पहना है, लेकिन ऐसा जूता जो उसके पांव को काट रहा है। सुखी कौन है, नंगे पांव चलने वाला या पांव काटे हुए काटने वाले जूते पहनने वाला?
नंगे पैर वाला।
बस जिस दिन तुम नंगे पैरों को संभालने की चिंता करने लगोगे, खुश दिखने की भावना खत्म हो जाएगी, खुश रहने की कला विकसित हो जाएगी।
नमोस्तु महाराज जी। महाराज जी एक प्रश्न और है इनका।
हाँ हाँ बोलो बोलो, बहुत सुंदर।
नमस्ते महाराज जी। महाराज जी, जैसे <clears throat> चौ तीर्थंकर होते हैं तो उनके 24 तीर्थंकरों के नाम होते हैं, तो सिद्ध भगवान के नाम नहीं होते हैं अलग?
वो तो नाम काम से मुक्त हो गए, अनाम हो गए, अब धाम में चले गए, समझ गए, इसलिए कोई नाम नहीं।
अच्छा,
चलिए
नमस्ते महाराज।
श्रीमान अनिल जी जैन टीकमगढ़। और अब मैं अगले क्रम में सादर आमंत्रित करता हूं विदुषी बहन श्रीमती नीलू जैन जबलपुर से, तैयार रहेंगे।
द्वि मुनिराजों के चरणों में सादर नमोस्तु। महाराज जी, चूंकि साधारण लोग अपने उपयोग को एक ही विषय में नहीं लगा पाते हैं, तो क्या एक समय विशेष में हमें उपयोग को अलग-अलग इंद्रियों के माध्यम से अलग-अलग विषयों में लगाने का प्रयास करना चाहिए? सही प्रक्रिया क्या है और इसकी प्रैक्टिस कैसे की जाए?
देखिए, एक काल में हमें एक ही कार्य करना चाहिए और जो भी कार्य करे उसको लवलीन होकर करना चाहिए। आजकल कुछ लोगों की आदत हो गई है एक साथ अनेक काम करने की, इसको आजकल मल्टीटास्किंग कहा जाता है। लेकिन कहते हैं मल्टीटास्किंग करने से आपकी वर्क एफिशिएंसी कम होती है, परिणाम अच्छे नहीं आते। इसलिए मल्टी मल्टीटास्किंग की आदत बंद करना चाहिए। जो भी काम करो डूब कर करो, तन्मय होकर करो, एकाग्रता के साथ करो, तो उसका जो आनंद और परिणाम होगा वो अद्भुत होगा। और अगर हम विखंडित चित्त से करेंगे, बट करके करेंगे, तो उसका परिणाम उल्टा ही होगा। ओम।
नमस्तु।
हाँ,
श्रीमती नीलू जी जैन जबलपुर से, और अगले क्रम में तैयार रहेंगे नीलमणि, नीलमणि नायक जी जबलपुर से।
नीलू, हाँ
मुनिदय के चरणों में शत शत नमोस्तु। हे गुरुवर, मैं पहले अपनी नातिन का प्रश्न आपके सामने रखती हूँ, फिर अपना रखूंगी। महाराज जी, कल उसने पूछा दादी आपको वहाँ कैसा लग रहा? हमने कहा बहुत अच्छा लग रहा। और महाराज जी ने कहा कि क्यों घर में हो, सब छोड़ करके यहाँ आओ। तो महाराज जी उसने जो पूछा, यद्यपि उत्तर हम दे तो सकते थे, लेकिन मोह के कारण हमने देना ठीक नहीं समझा, क्योंकि निर्भीकता नहीं आ पाती। उसने कहा दादा दादी महाराज जी से आप ये बोलना कि महाराज जी आपका तो कोई नहीं है, आगे पीछे परिवार फैमिली कोई भी नहीं है, लेकिन आपके तो सब लोग हैं, और इसलिए महाराज जी चले गए तो अच्छा, तो वो अपने जैसे आपको बनाना चाहते हैं, परंतु आपको तो सोचना चाहिए ना। और अभी आपकी उम्र को क्या है, कहती है अस्सी नब्बे वर्ष के लोग घर छोड़ते हैं, आपको नहीं छोड़ना चाहिए। तो हमने कहा ठीक है, हम महाराज जी के सामने ये बात रखते हैं। तो महाराज जी आज सब लोग टीवी के सामने हैं, पुनः कृपया आप अपने आशीर्वाद के साथ इस प्रश्न का उसका समाधान कीजिए, फिर मैं अपना प्रश्न आपसे पूछती हूँ।
देखो, बिटिया ने जो सवाल किया, पहले तो मैं उसके सवाल के लिए आशीर्वाद देता हूँ कि उसने बहुत साहसपूर्ण सवाल किया है और एक बहुत बड़ा सवाल जो सबको सोचने के लिए बाध्य करेगा। अगर साधारण दृष्टि से देखा जाए तो हर व्यक्ति यही कहेगा कि अभी घर छोड़ने की क्या ज़रूरत। अब मैं किसी को घर छोड़ने की बात भी नहीं करता, मैं तो सबको अपने घर में आने की प्रेरणा देता हूँ। अपने घर में आओ, पर घर में कहाँ रहे हो, कब तक रहोगे? हर व्यक्ति को चाहिए कि अपने दायित्व को पूर्ण करने के बाद खुद के उत्तरदायित्व को निभाओ।
अगर तुम्हारी संतान बड़ी हो गई, वो पांव पर खड़ी हो गई, तुम्हारी जिम्मेदारी पूरी हो गई, तो अब अपनी आत्मा के कल्याण की जो मूल जिम्मेदारी है उसको निभाओ। और ये भी तभी जब शरीर में सत्व है, तुम कुछ करने की स्थिति में हो। अब तुम नब्बे बरस की बात करते हो, क्या पता नब्बे बरस तक टिक पाओगे कि नहीं, और कदाचित नब्बे को छू भी लो तो खड़े रहने लायक भी हो पाओगे कि नहीं पता नहीं। कई को देखते हैं अर्ध मृतक सम बूढ़ापन होता है, दो आदमी पकड़ कर लाता है तब चल पाते हो। इसलिए समय रहते मनुष्य को अपने जीवन की राह बदलनी चाहिए। ये सोचकर कि जिसका कोई नहीं वो साधु बने, गलत। सच्चा साधु तो वही होता है जो सबके होने के बाद भी अपने साथ जुड़ता है, जिसके पास सब कुछ होते हुए भी सब कुछ त्यागने की भावना है। इसलिए आपकी बिटिया ने जो कहा वो अपने हिसाब से सही कहा होगा, लेकिन बिटिया को समझाओ कि बेटे जीवन का अंतिम लक्ष्य तो यही है। अगर कल्याण के मार्ग में लगना है तो हमें संसार की मोह माया से मुंह मोड़ना ही पड़ेगा। क्या पता तुम्हारी जिंदगी की शाम कब हो जाए, कौन सी श्वास तुम्हारी आखिरी श्वास बन जाए, कौन जानता है। एक पल का विश्वास नहीं, जीवन का कोई भरोसा नहीं। मुझे एक सज्जन ने एक घटना सुनाई। वो मेरठ के एक व्यापारी मित्र के यहाँ गए। ये कटनी के जय कुमार जी सिंघई थे, उन्होंने मुझे आज से करीब 25 साल पहले बताया था कि वो मेरठ के उनके एक व्यापारी मित्र थे, बड़ा लंबा चौड़ा कारोबार था। उनके जब घर में गए, बड़ी कोठी थी, कोठी के दरवाजे पे लिखा था, आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान सौ बरस का पल की खबर नहीं। क्योंकि वो खुद भी बड़े स्वाध्यायशील, तत्वज्ञ और जिज्ञासु दार्शनिक प्रवृत्ति के थे। घर के मुख्य द्वार पर ये पंक्ति लिखी देखकर उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ। किसी के घर में जाओ तो मंगल वाक्य लिखे होते हैं, स्वागतम सुस्वागतम, अतिथि देवो भव, शुभ लाभ। ये बैराग परत संदेश कैसे? उन्होंने पूछा ये क्यों? बोला ये मेरे जीवन के अनुभव का निचोड़ है। बोले क्या हुआ? बोले मेरे पिताजी ने आज से तीस बरस पहले, यानी आज से लगभग पचपन साल पहले, इस मकान को बनाया, बड़े जतन से बनाया, खुद खड़े होकर धूप में छत्ता लेकर खड़े हुए। उस जमाने में तीस लाख रुपए लगाया था उन्होंने। एक एक चीज बहुत सलीके से जमाया बनाया और उमंगों से भरकर गृह प्रवेश किया। लेकिन क्या बताऊँ, जिस दिन गृह प्रवेश था, गृह प्रवेश किया, गृह प्रवेश की घड़ी में ही एक पैर अंदर और दूसरा पैर बाहर, दरवाजे पर ही ढेर हो गए, हार्ट फेल हो गया। लोगों ने कहा ये घर तुम्हारे लिए अशुभ है, तुम्हारे पिताजी चले गए। उन्होंने कहा नहीं, ये घर मेरे लिए शुभ है क्योंकि मुझे संसार की वास्तविकता दिखा दिया, इसलिए मैं लिखता हूँ, अगाह अपनी मौत से कोई बसर नहीं, सामान सौ वर्ष का पल की खबर नहीं, इसलिए कल क्या हो जाए कुछ कहा नहीं जाता। इस जिम्मेदारियां पूरी करो और आगे बढ़ो। और जो बोलते हमारा क्या होगा तो उनसे सवाल करो, हम दुनिया से चले जाएंगे तो तुम्हारा क्या होगा। अपना अपना काम करो और अपने जीवन को आगे बढ़ाओ।
महाराज जी, मेरा प्रश्न ये है कि दर्पण वर्तमान को झलकाता है और चित्र अतीत को झलकाता है। नीतिकारों ने कहा कि वर्तमान हमेशा मित्रवत होता है और अतीत हमेशा चित-, चित्र हमेशा शत्रुवत होता है। तो महाराज जी, मित्र और शत्रु, दर्पण और चित्र के बीच में संतुलन, सामंजस्य और उतार चढ़ाव बड़े जीवन में इन दोनों को कैसे संगति बिठाएं, कृपया अनुग्रहित करें समाधान दे करके।
बहुत अच्छी बात आपने की। दर्पण को वर्तमान से और चित्र को अतीत से जोड़कर आपने वर्तमान को मित्रवत और अतीत को शत्रुवत कहा और कहा है कि प्रतिबिंब और चित्र के मध्य संतुलन कैसे बनाए। मैं तो कहता हूं अपने अतीत के चित्र को देखकर यदि हम अपने वर्तमान के प्रतिबिंब को सुधारने का यत्न कर लें तो सारा संतुलन बन जाएगा। अतीत हमें बहुत बड़ा अनुभव का पाठ पढ़ाता है। सच्चे अर्थों में देखा जाए तो हमारे जीवन का समग्र अनुभव अतीत के निचोड़ का रस है। जिसके अंदर वो कला है वो अतीत से अनुभव लेता है, और जिसके लिए पास वो कला नहीं वो अतीत को अपनी स्मृतियों का बोझ बनाकर रह जाता है। अतीत को अपनी स्मृति का बोझ मत बनने दो।
अतीत से अनुभव का नवनीत निकालने की कला सीखो। अतीत में व्यतीत होने वाली, घटित होने वाली घटनाओं की तटस्थ भाव से समीक्षा करो। वो अच्छी भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है। अच्छी है तो उसे और अच्छा बनाने के लिए संकल्पित हो जाओ, और बुरी हो तो उसे सुधारने के लिए संकल्पित हो जाओ, तो तुम्हारा चित्र और तुम्हारा प्रतिबिंब दोनों में तालमेल बन जाएगा। चित्र तो बन चुका, उसे नहीं बदला जा सकता, पर प्रतिबिंब हमारा है, हम चाहे जैसा बना सकते हैं, और उसके लिए केवल वर्तमान ही है। ये दृष्टि अंतर मन में जग जाए, जीवन धन्य हो जाए।
नमोस्तु महाराज जी।
श्रीमान नीलमणि जी नायक जबलपुर से और
मनोज को भी बोलना है क्या?
पूछ लो जो, जो
हाँ बोलो मनोज। हाँ,
नमस्ते महाराज। महाराज जी, जो स्वयं का नहीं वो देश का और राष्ट्र का कैसे हो सकता है?
जो हाँ वो देश का और राष्ट्र का कैसे हो सकता?
स्वयं का नहीं, वो जी।
बिल्कुल नहीं हो सकता। तो पहले खुद का बनो तो सबके बनोगे। बिल्कुल सही बात। चलिए
नीलमणि जी नायक जबलपुर से और अगले क्रम में मैं आमंत्रित करता हूं तेलंगाना डोर नकल से सुशीला जी पाटनी। और इसी बीच गुरुवर श्री कैलाश चंद जी शाह की पुण्य स्मृति में उनके बहन बहनोई पुत्री दामाद की तरफ से बासठ हजार रुपए की राशि गुणायतन निर्माण में दान दी गई है। श्री लालचंद जी, कनक जी पापड़ीवाल, कापरेन, एम एल मंजू जी अजमेरा इंदौर, भानु शीला जी गंगवाल, अशोक संत, संतोष जी बड़जात्या, राजकुमार सुमन जी बड़जात्या, अशोक सुनीता जी पाटनी, सीसवली, कोटा, राजस्थान। मैं आपके बहुत बहुत पुण्य की अनुमोदना करता हूं। कृपया करतल भजा ध्वन से उनका हम स्वागत अभिनंदन करें। और अब अपना प्रश्न रखिए श्रीमान नीलमणि जी नायक जबलपुर।
महाराज जी के चरणों में बारंबार कोटि कोटि नमन, बारंबार नमोस्तु महाराज जी। मेरा प्रश्न यह है कि जब भी कभी हमें किसी नए कार्य का शुभारंभ करते हैं, शुरुआत करते हैं, तो एक आत्मविश्वास तो अंदर रहता ही है और सकारात्मक सोच की दृष्टि से वह कार्य करते हैं, फिर भी मन में यह शंका क्यों रहती है महाराज जी कि ये सफल होगा कि नहीं? कृपया आप समाधान कीजिए।
देखिए, अच्छे कार्य को हम कितने भी विश्वास भर से भर के करें, ऐसा कहते हैं, मन में शंका क्यों होती? कहीं ना कहीं वो हमारे आत्मविश्वास की कमी को दर्शाता है, और इसके पीछे हमारे अतीत के अनुभव भी काम में आते हैं। अतीत में हमने बहुत बार ऐसे काम किए होते हैं जिसमें सफलता न मिले हो, या किसी ऐसे व्यक्ति को देखते हैं जो किसी कार्य को किया उसे सफलता न मिले, तो उसको देखकर हमारे मन का मन डगमगाने लगता है, हमारा मन डगमगाने लगता है, हमारे मन का विश्वास कमज़ोर होने लगता है, कहीं सफल नहीं हुए तो। इससे बचने के लिए कोई भी काम करो, आगे पीछे विचार करके करो।
तो आपके मन की ये शंका कुछ कम होगी। और फिर उन लोगों को देखो जिन्होंने इस तरह का काम करके सफलता को पाया। ऐसे व्यक्ति को सामने मत रखो जो फेल हो गया, ऐसे व्यक्ति को देखो जो पास हो गया। मेरे पास एक युवक आए, यूपीएससी का एग्जाम देना चाहता था, उसमें जाना चाहता था, था प्रतिभावान, पारिवारिक परिस्थिति बहुत सामान्य थी। उसके परिवारीजन देख सोचते थे कहीं इधर जाएगा, दो तीन साल चार साल तैयारी में लगेगा, खर्चा भी होगा, पता नहीं सिलेक्ट हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। मेरे पास लेकर आए। मैंने ऐसे उसके मन को टटोलने के लिए पूछा, उससे कहा, पहले पूछा इसमें कितने लोग बैठते हैं, तो बोले करीब आठ दस लाख लोग। सिलेक्ट कितने होते हैं? मतलब हमारे जनरल कैटेगरी में लगभग तीन सौ की सीट आती है। हमने बताओ इतने सारे लोगों में इतने ही से निकलते हैं, तुम इतना बड़ा काम कर रहे हो तो लोहे का चना चबाने जैसा काम है, कर पाओगे? उस बच्चे ने जो जवाब दिया उससे मेरा मन प्रफुल्लित हुआ। उसने क्या कहा, महाराज मैं उनको नहीं देखता जो विफल हो गए, मैं उनको देखता हूं जो सफल हो गए। मेरा नाम तीन सौ में भी तीस में आएगा, पीछे नहीं, मैं करूंगा और मुझे विश्वास है मैं कर लूंगा। मैंने कहा तेरे हृदय में ऐसा विश्वास है तो पक्के तौर पर निकल जाएगा। और आपको बताऊं वो दूसरे अटेम्प्ट में निकल भी गया, आज उसका सिलेक्शन हो गया। तो ये दृष्टिकोण हो तो मन की शंका खत्म हो जाती
नमोस्तु महाराज जी। एक प्रश्न और है महाराज जी, मेरे बच्चे का प्रश्न है महाराज जी कि ये जो मच्छर होते हैं तो ये जीव जंतु, मगर ये काटते हैं तो कभी-कभी इनको धोखे से मार भी दिया जाता है, तो पाप तो लगता होगा महाराज जी, तो क्या करना चाहिए?
एक की हाँ, एक बच्चे ने बोला पाप तो मच्छर को लगना चाहिए क्योंकि काटा उसने है, हमने तो अपने बचाव के लिए मारा है। नहीं, हमें बचाना चाहिए दोस्त।
नमोस्तु महाराज।
महाराज श्री, मेरा एक मेरा एक छोटा सा प्रश्न है।
और
तैवार नमोस्तु नमोस्तु। जीवन दर्शन और आध्यात्म दर्शन में क्या अंतर है और हम इन दोनों दर्शनों के बीच में कैसे सामंजस्य बिठा सकते हैं?
देखिए, जीवन दर्शन है क्या? जिसमें अध्यात्म जुड़ा है उस जीवन के साथ जुड़े हुए दर्शन का नाम ही जीवन दर्शन। तो हम अपने जीवन को जब व्यापकता से देखते हैं, उसमें जो चीज़ें जुड़ी है और उसके साथ व्यक्ति का दृष्टिकोण जब आत्मा की तरफ जुड़ जाता है तो अध्यात्म बन जाता है। ओ हाँ,
तेलंगाना से श्रीमती सुशीला जी पाटनी और अगले क्रम में मैं आमंत्रित करता हूं कीर्ति मयंक सिंघई सागर से।
गुरुवर के चरणों में त्रिवार नमोस्तु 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 गुरुदेव। हम लोग अभी कुंडलपुर से आए हैं गुरुदेव। हम लोग पाँच दिन रह के आए हैं। गुरुवर का समोशरण हमको बहुत अच्छा लगा, लेकिन पता नहीं दिल में कि बार बार यही भाव उठ रहे थे कि शिखर जी जाना है, और हम वहाँ का समोशरण छोड़ के शिखर जी पहुँचे। और, और आज हमारा भाग्य है कि आज सुपार्श्वनाथ भगवान का मोक्ष कल्याण हमने लाडू यहाँ चढ़ाया। तो वो प-, वहाँ समोशरण छोड़ के आए, वो हमारा दुर्भाग्य है, या हम यहाँ आए ये हमारा सौभाग्य है? कृपया समझाइए।
मोक्ष कल्याणक को छोड़कर मोक्ष स्थली में आ गए तो अच्छा है, सिद्ध स्थली में भी नंबर जल्दी लग जाएगा। इधर उधर गए होते तो बात अलग है, शिखर जी आए हैं तो अच्छा है।
नमोस्तु नमोस्तु गुरुवर।
चलिए, बहुत लोग हैं, चलो।
गुरुवर, और एक मेरे पोती का एक, एक प्रश्न मेरे पोती का बहुत दिन से है गुरुवर।
हाँ।
वो पूछती है कि सब लोग गुरुवर से इतना प्रश्न पूछते हैं तो क्या उनको शंका रहती है या वो गुरुवर को आजमाने के लिए क्वेश्चन पूछते हैं?
वो तो उसी से पूछो किसके लिए पूछते हैं, आप अपना ही बताओ किस लिए पूछो।
<laughs>
मुझे तो ऐसा लगता है, जो मेरा अनुभव, खोल दूं आप लोग पोल, हाँ पोल खोलूं। मेरे नजर में चार तरह के प्रश्नकार आते हैं। पहले नंबर पे वे जिनकी यथार्थ जिज्ञासा होती, वो अपनी जिज्ञासा का समाधान पाने के लिए प्रश्न करते हैं। मन में कोई भी बात है उसको दूर करे। दूसरे क्रम में वे लोग जिनके मन में कोई दुविधा होती है, वो दुविधा को दूर करने के लिए प्रश्न किया करते हैं कि मन में कोई दुविधा हो जाए तो हम अपना प्रश्न करके निकाल दें। तीसरे क्रम में वे लोग हैं जो इस प्रश्न के माध्यम से समाज को कोई अच्छा संदेश दिलाना चाहते हैं, वो संदेश पहुंचे, इसलिए कि हम आज एक प्रश्न उठाते हैं, इस मंच का लाभ बहुत लोगों को मिलेगा और उस संदेश का फायदा बहुत लोग ले लेंगे, तो एक अच्छा कार्य होगा। तो संदेश देने का दृष्टिकोण है। और चौथे, कैमरे में आने के लिए, है ना। देखो आप लोग खुद ईमानदारी से बोलो, प्रश्न तो एक का आते पांच है, ठीक है, ये राग है, एक को मौका तो मिल रहा है कम से कम इसी बहाने सही। चलिए कोई बात नहीं, कैमरे में आकर के भी यदि आप हृदय में झांकने की कला प्राप्त कर लो तो इसमें कोई पाप नहीं है। हाँ, कुछ लोग हैं जो महाराज को नापने के लिए भी आते हैं, देख तो ले महाराज क्या उत्तर देते हैं, कैसे। कुछ लोग मेरे पास घुगली फेंकते हैं, पता है, घुगली फेंकते हैं, पर अभी तक मेरा विकेट डाउन नहीं कर पाया कोई।
फेंको, गेंद तुम्हारी है, बल्ला तो मेरा है, मेरे हाथ में है, मुझे क्या और कैसा उत्तर देना है। आइए,
नमोस्तु गुरुवर, नमोस्तु।
कीर्ति मयंक सिंघई सागर से।
और है, चलो बोलो, एक मिनट, इसके बाद हाँ बोलो।
नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु नमोस्तु। मेरा ये प्रश्न है, हम पूजा करते हैं, पूजा में इलायची चढ़ाते हैं, तो इलायची का फल मिलता है या वो अर्घ में चढ़ाना चाहिए?
इलायची फल है कि नहीं?
फल है तो कोई बोले नारियल का फल है, नारियल वैसा पुण्य मिलता है।
तो फल चढ़ाएंगे तो फल, ऐसा कुछ नहीं है, फल चढ़ाने से पुण्य नहीं मिलता, भाव से चढ़ाने से पुण्य मिलता है। चलिए,
नमोस्तु नमोस्तु महाराज, नमोस्तु।
ओ
कीर्ति मयंक जी सिंघई।
हम्म
और अगले क्रम में मैं सादर आमंत्रित करता हूं पंडित सुभाष चंद्र जी जैन कटनी।
महाराज श्री के चरणों में मैं और मेरे पूरे परिवार का नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। महाराज श्री,
ओ
मेरी शंका यह है कि स्वप्न का फल क्या होता है। मुझे कुछ, जब मेरी शादी हुई थी कुछ समय, कुछ साल पहले, तो मुझे स्वप्न आया था। हमारे यहाँ साहूकारी का बिजनेस होता है, तो मतलब जहाँ पे हम लोग वो सब कुछ रखते थे, उस समय पे ये सपना आया कि आपके यहाँ के ताले टूट गए और सब लेके चले गए। तो जिस दिन हमारी वहाँ से विदा हुई, उसी रात में दो बजे हमारे यहाँ चोरी हो गई, तो मतलब सब कुछ चला गया। फिर अभी कुछ महीने पहले की बात है कि पापा की तबीयत खराब चल रही थी, तो उस समय चार या पाँच बजे होंगे सुबह के, तो उस समय स्वप्न आया कि आचार्य श्री सपने में आए।
ओ
हमने कहा आचार्य श्री नमोस्तु, तो उनने ऐसा हाथ किया और बोला बस छः दिन। तो जिस दिन पापा की मृत्यु हुई उस दिन छठवां दिन था। तो ऐसे में मतलब क्या करें।
देखिए, स्वप्न है, इसका मतलब आपको अपने सपनों के प्रति गंभीर होना चाहिए। ज़्यादातर सपने निरर्थक होते हैं, उनका कोई फल नहीं होता। पर आपने जो दो सपने दिया है, बताया, उन दोनों के फल आपको देखने को मिले हैं। तो इन सपनों को देखते हुए आपको पहले से सावधान हो जाना चाहिए। और जब कभी भी कोई सपना आए तो उससे एक सांकेतिक प्रतीक मान करके स्वीकारना चाहिए और सजग हो जाना चाहिए। स्वप्न आया इसलिए ऐसा हुआ ऐसा नहीं समझो, ऐसा होना था इसलिए सपना आया। यदि ऐसी दृष्टि आप अपने अंतर्मन में रखेंगे तो सारी चीज़ें ठीक हो जाएगी। हमारे ज़्यादातर सपनों का कोई अर्थ नहीं होता, कुछ प्रश्न ही अर्थवान होते हैं, कुछ सपने ही अर्थवान होते हैं। सपनों के विषय में भी एक बात बताऊं, अस्वस्थ व्यक्तियों के सपनों का कोई लाभ नहीं होता, अर्थ नहीं होता। ये नियमित सपन देखने वाले के सपने भी प्राय निरर्थक होते हैं, क्वचित कदाचित स्वप्न देखने पर, और ऐसे स्वप्न जो याद रहे, और उसका भी तिथि और समय पर निर्भर करता है किस तिथि में किस समय पर आपने कौन सा स्वप्न देखा, उसका जो फल हो।
महाराज श्री अष्टमी थी जिस दिन पापा गए थे।
बस हो गई बात, मैंने आपको संकेत में दे दिया, बात को यहीं पर पूरी करें। ओम
नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु। क्या क्या पूछना?
ओम
हाँ, पूछो पूछो।
ओम।
शंका समाधान के लिए मैं आमंत्रित करता हूं डॉक्टर अरविंद जी दिवाकर ललितपुर से। कृपया वो मंच पे आए और अपने प्रश्न के साथ अपनी शंकाओं के समाधान के लिए उपस्थित होने की कृपा करें। अगले नाम के लिए श्री संपत जी पहाड़िया, श्रीमती संतोष देवी गुवाहाटी से। आइए दिवाकर साहब। अगले क्रम में सुयश जैन जी सिंघई टीकमगढ़ से तैयार रहेंगे।
नमोस्तु महाराज जी। एक सवाल अक्सर जहन में आता है कि अनंत जब हम पूछते हैं तो हमसे कह दिया जाता है कि अनंत कई तरह के होते हैं, उसमें से एक अनंत अनंत भी है। वस्तु के गुणों और पर्याय किस अनंत की श्रेणी में आते हैं?
अनंत अनंत।
अगर ये अनंत अनंत हैं तो फिर केवल ज्ञान कभी नहीं हो पाएगा, क्योंकि वो कभी खत्म नहीं होगा।
क्यों? के, केवल ज्ञान खत्म करता ही नहीं है। गुण पर्याय, हाँ हाँ, अनंत अनंत को जानता है।
अच्छा, केवल ज्ञान ओपन,
चलिए, ओ बस चलिए,
बस यही सवाल था कि कभी कंप्लीट नहीं, कभी पूर्ण नहीं होगा, मतलब केवल ज्ञान।
जो जैसा वैसे जानेगा, पूर्ण को नहीं जानते, सबको जानते, अनंत को जानते। चलिए आगे
हाँ, सुयश जी सिंघई टीकमगढ़ से। और अगले क्रम में मैं सादर आमंत्रित करता हूँ श्रीमान अनिल जैन साहब, हमारे कोषाध्यक्ष गुणायतन।
दुई महाराजों के चरणों में त्रिबार नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु।
बोलो।
महाराज श्री, मेरा प्रश्न है कि आत्म ध्यान के अलावा क्या कर्म निर्जरा का और कोई साधन है? मंदिर जाना, अहिंसा से रहना आदि से भी क्या निर्जरा होती है?
देखिए, आत्मध्यान निर्जरा का अमोघ साधन तो है ही, लेकिन धर्म ध्यान भी कर्म की निर्जरा का साधन है। धर्म ध्यान में भगवान की पूजा अर्चना सेवा, ये निर्जरा का कारण है। व्रतों का पालन ये निर्जरा का कारण है। तो जितने मंत्र जाप आदि का अनुष्ठान, ये कर्म निर्जरा के कारण है। ऐसा मत सोचना कि इनसे केवल पुण्य का बंध होता है। पुण्य के बंध के साथ साथ पाप की निर्जरा भी होती है। भगवान का नाम लेने मात्र से असंख्यात गुने कर्मों की निर्जरा होती है।
इसलिए हर व्यक्ति को जहाँ जिस अवस्था में है अपनी शक्ति और परिस्थिति के अनुरूप कर्म निर्जरा का पुरुषार्थ करना चाहिए।
नमोस्तु महाराज।
हाँ, हमारे यहाँ कोषाध्यक्ष श्रीमान अनिल जैन साहब, और अब मैं आमंत्रित करता हूँ श्री प्रद्युम्न जी जैन, दिल्ली।
ओ
दोनों गुरुओं को सादर नमन, वंदन। महाराज श्री, निर्णय लेना बहुत आसान है, लेकिन निर्णय चाहे बड़ा हो चाहे छोटा हो, लेकिन ढलती उम्र में निर्णय लेना बहुत थोड़ा आसान नहीं होता। महाराज जी, मेरी जिज्ञासा ये है कि व्यक्ति कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनको वो ध्यान में रखे कि वो निर्णय लेने से पहले।
देखिए, आपने एक बात कही कि ढलती उम्र में निर्णय लेना आसान नहीं होता। मैं आपको अभी-अभी गुरुदेव का उदाहरण प्रस्तुत करना चाहूँगा और आप सबसे कहना चाहूँगा कि देखिए निर्णय कैसे लिया जाता है। गुरुदेव ने साबित कर दिया कि ढलती उम्र में कैसे निर्णय लिया जाता है और उस निर्णय पर अटल रह करके उसका कैसे परिणाम पाया जाता है। आज कुंडलपुर का महामहोत्सव सानंद संपन्न हुआ। सोच सकता है अच्छे अच्छे लोग सोच में पड़ गए। आठ दिन की तैयारी में इतना बृहद आयोजन, इतने भव्य तरीके से संपन्न होना कोई छोटी बात नहीं है। जिनका आत्मविश्वास पक्का होता है उन्हें निर्णय में कोई विलंब नहीं होता। उनका निर्णय अटल भी होता है और अच्छा भी होता है। और जिनके अंदर आत्मविश्वास की कमी होती है वो जल्दी से कोई निर्णय नहीं ले पाते और आत्मविश्वास की कमी होने के कारण अपने निर्णय को ठीक ढंग से फलवान भी नहीं बना पाते। तो निर्णय लेने के लिए हर व्यक्ति के अंदर पहली बात तो आत्मविश्वास होनी चाहिए, इच्छा शक्ति की प्रबलता होनी चाहिए और अपने निर्णय को सही साबित करने की प्रबल उत्कंठा होनी चाहिए, तत्परता होनी चाहिए, तब ये सारे कार्य।
नमोस्तु महाराज श्री।
श्रीमान प्रद्युम्न जी जैन दिल्ली से, और अगले क्रम में तैयार रहेंगे राशि जैन जबलपुर।
नमोस्तु महाराज श्री। महाराज श्री, मेरे मन में काफ़ी दिनों से एक प्रश्न उठता है कि जैसे अभी हमारा ईस्वी के हिसाब से जनवरी फरवरी के बारह महीने के हिसाब से तिथियां हैं, एक हमारी चंद्र के चंद्रमा के कलाओं के पे आधारित संवत जो हम तिथियों पे देखते हैं हिंदू कैलेंडर के हिसाब से, और महाराज श्री चौथे काल में कोई और सिस्टम रहा होगा ज़रूर। तो एक तो महाराज श्री जो हमारे तीर्थंकरों की जो पंचकल्याणक की तिथियां हैं उसका सामंजस्य कब और कैसे बैठाया। दूसरा, मैं ज़्यादातर देखता हूँ तीर्थंकरों के दो कल्याणक, तीन कल्याणक लगभग सेम तिथि में आते हैं, तो क्या उनकी तिथि अवेलेबल नहीं थी इस वजह से आ, उसको फिट किया गया? तीसरा महाराज जी एक इसके साथ जुड़ा हुआ है कि जो मोक्ष कल्याणक पे समय शिखर जी की वंदना करने का अपना महत्व तो है ही, मोक्ष कल्याणक पे अगर करने का कोई अलग महत्व है क्या?
देखिए, बहुत अच्छा सवाल आपने किया। जहाँ तक काल मान का सवाल है, ये व्यवहार काल है और ये समय समय पर बदलता रहा। वर्तमान में ईस्वी सन पूरे विश्व में लगभग प्रसिद्ध हो गया है। इससे पूर्व विक्रम संवत, शक संवत, ये सब भी दो हज़ार बाईस इक्कीस सौ साल की बात है। उससे पहले वीर संवत चलता था। भगवान महावीर के पहले भी कोई ना कोई संवत्सर तो था, नाम उसका कोई और होगा। विक्रमादित्य के पहले भी था, शक के पहले भी था, ईसा के पहले भी था, नाम उनका भिन्न था। लेकिन चैत वैशाख आदि मास और प्रतिपदा आदि तिथियाँ भारतीय परंपरा में आदि काल से है, समझिए। तो वो तिथि मास उसके अनुसार पूरा पंचांग, उसी से अनुसार कैलेंडर बना। तो हमारे तीर्थंकरों के कल्याणकों की तिथियाँ मूलतः तिलोपन्नति से प्राप्त होती है। प्रत्येक तीर्थंकर के गर्भावतरण, जन्म, दीक्षा, केवल ज्ञान और निर्वाण के सारे तिथि और नक्षत्र का वर्णन है। उसी हिसाब से हम लोग उनके कल्याणक मनाते हैं। आपका कहना है कई तीर्थंकरों के जन्म, गर्भ और दीक्षा का कल्याणक एक ही है, क्या तिथियाँ नहीं मिली? नहीं, ये योग ही ऐसा था। अगर आप थोड़ा कैलकुलेशन करोगे तो शायद ये निकाल सकते हो कि इस योग में जन्म लेने वाले जातक के इतने वर्ष में ऐसा परिवर्तन हो, तो सेम तिथि में दीक्षा हो गई। और जन्म दिन को सार्थक बनाने का रास्ता, जन्म को सार्थक कराना है तो दीक्षा लो, और दीक्षा लेना है तो जन्मदिन के दिन लो। ये एक संयोग बना। हालाँकि हमारे तीर्थंकर भगवंतों के कल्याणक तिथियों में कुछ में फेर है।
अभी चंद्रप्रभु भगवान की भी है फागुन कृष्णा सप्तमी और फागुन सुदी सप्तमी, दो आते हैं। शीतलनाथ भगवान के कल्याणक में भी और पुष्पदंत भगवान के कल्याणक में भी, कई भगवानों के कल्याणक में अंतर है। इस पर हमारे समाज के एक प्रख्यात ज्योतिषविद हैं जो पेशे से चिकित्सक है, डॉक्टर सुरेंद्र जैन, टीकमगढ़। उन्होंने ज्योतिषीय गणितों के आधार पर तीर्थंकरों की कल्याणक तिथियों पर अपना शोध प्रकट किया। संभवतः मेरे पास होगी। और उसमें उन्होंने बताया कि ये जो भेद आया है, चूंकि परंपरागत उपदेश नष्ट हो जाने के कारण कई जगह अंतर आ गया, पर वो जो उन्होंने शोधा है वो बहुत व्यवस्थित है, क्योंकि तिथियों के हिसाब से नक्षत्रों की गति होती है और उसी हिसाब से उन्होंने उसका कैलकुलेशन किया है। क्योंकि कई तिथियां ऐसी हैं जिनके साथ उस दिन वो नक्षत्र कतई संभव ही नहीं है, तो उन्होंने उसको कैलकुलेट किया है, उसको उस तरीके से देखना चाहिए।
मोक्ष कल्याणक का कुछ स्पेशल महत्व?
मोक्ष तो हमारा अंतिम ध्येय है, तो महत्व तो उसका होना ही चाहिए। तो मोक्ष कल्याणक का मतलब क्या है? अपने मोक्ष मार्ग को प्रशस्त करने की प्रबल भावना बनाना ही मोक्ष कल्याणक महोत्सव को मनाने की सार्थकता है। तो हम मोक्ष कल्याणक मनाना चाहते हैं, अपने जीवन में मोक्ष के प्रति, मोक्ष मार्ग के प्रति अनुराग जगे, श्रद्धान जगे, उस दिशा में आगे आगे बढ़ने का साहस और संकल्प जागृत हो, तो मोक्ष कल्याणक प्राप्त कर सकते।
सम्मेद शिखर जी की यात्रा को, को ज़्यादा महत्व है उस पर मोक्ष कल्याणक।
अच्छा, ये पूछना चाह रहे। देखो, सम्मेद शिखर जी में तो जब यात्रा कर लो तभी ठीक है, लेकिन कम से कम मोक्ष कल्याणक के दिन लोगों का विशेष रुझान होता है कि आज भगवान का मोक्ष कल्याणक है, तो कम से कम हम भगवान की भक्ति के दिन भक्ति करें। जिस स्थान की प्रसिद्धि यहाँ सम्मेद शिखर क्यों आते हो, क्यों आते हो? भगवान मोक्ष गए, तो जिस दिन भगवान मोक्ष गए उस दिन आए और अच्छा है, अच्छी बात।
नमोस्तु महाराज।
चलिए, राशि जैन जबलपुर अपना प्रश्न रखेंगे। इसके पूर्व गुरुवर आपकी आज्ञा से मैं देश और विदेश के सभी धार्मिक प्रेमी बंधुओं को अवगत कराना चाहता हूँ। आगामी 10 मार्च से प्रारंभ होने वाले अष्टान्हिका महापर्व में गुणायतन परिषद में परम पूज्य गुरुवर 108 Praman SagarJi Maharaj, अरे सागर जी महाराज के सानिध्य और आशीर्वाद से संस्कृत भाषा का श्री सिद्ध चक्र मंडल विधान का आयोजन निश्चित हुआ है। आप सभी को अवगत कराते हुए हर्ष हो रहा है, बहुत सीमित मात्रा में मंडल की व्यवस्था की गई है। 5 लाख रुपए प्रति मंडल के हिसाब से एक दो मंडल कुछ शेष बचे हैं, इसलिए आप लोगों से अनुरोध है शीघ्र शीघ्र आप अपना मंडल आरक्षित करके इस अतिशयकारी विधान में भाग लेने का मन बनाएं, हमें अवगत कराएं। आपकी पूरी व्यवस्था, भोजन आवास की सारी व्यवस्था गुणायतन कमेटी करेगी। इसके अलावा जो लोग दो लोगों के लिए इक्यावन हजार रुपये में भी व्यवस्था की गई है, आप विधान में अपनी सहभागिता देकर अपनी स्वीकृति प्रदान करें जिससे आपकी व्यवस्था की जा सके। और आपको ये भी हर्ष के साथ बताना चाहते हैं, श्री राजेंद्र जी, श्रीमती गीता जी गुन्नौर हरियाणा, इन्होंने एक कन्नौर, इन्होंने अपने मंडल की एक स्वीकृति प्रदान की है। शिरोमणि संरक्षक गुणायतन, आपने एक मंडल की स्वीकृति प्रदान की है। बड़े हर्ष के साथ हम आपका अभिनंदन करते हैं। चलिए, से अगले प्रश्न के लिए प्रश्न रख रही हैं राशि जैन जबलपुर, और अगले प्रश्न में तैयार रहेंगे कीर्ति मयंक सिंघई सागर से।
न, नमोस्तु महाराज जी। मैंने आज आपका यहाँ हाइको पढ़ा, दूसरों के दोष को देखकर खुद को दूषित ना करें। महाराज जी, मेरा प्रश्न ये है कि जब हम दूसरों के दोष को देखते हैं तो जाने अनजाने में वह हमें बताने में आ जाते हैं कि उसमें ये कमी थी, वो कमी थी, पर जब हम अपने आप को देखते हैं तो अपने आप में परफेक्ट नजर आते हैं। तो महाराज जी, हम ऐसी कौन सी दृष्टि रखें जिससे हमें दूसरों के दोष ना दिखें और हम अपने आप को दूषित होने से बचा सकें?
ये हमारी बहुत बड़ी दुर्बलता है कि हम दूसरों के दोषों को बहुत तत्परता से देखते हैं, रुचिपूर्वक देखते हैं और हमें अपनी कमियां दिखती नहीं। हर व्यक्ति अपने आप को दूध का धुला मानता है। लेकिन यदि व्यक्ति के अंदर दो दृष्टियां हैं, एक आत्मालोचन की, अर्थात खुद के खूबियों और खामियों को तटस्थ भाव से देखने की, आदमी अपने भीतर झांक कर देखे तो उसे पता लगेगा कि मेरे अंदर कितनी कमियां हैं, कितनी अच्छाइयां हैं, कितनी त्रुटियां हैं और कितनी खूबियां हैं, तो वो अपनी कमियों का एहसास कर सकेगा। और दूसरा गुणग्राही दृष्टि, दूसरों को गुणों, दूसरों के गुणों को देखने की दृष्टि प्रकट हो जाए तो हमें बुराई में भी अच्छाई दिखेगी। तो ये दृष्टि अपने अंतर्मन में विकसित करनी चाहिए, तभी हम कुछ अच्छा करने में समर्थ हो सकेंगे।
नमोस्तु महाराज जी।
कीर्ति मयंक जी सिंघई उपस्थित नहीं है। गुरुवर, हमारे प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं श्री आशीष जी, उनके एक प्रश्न आया है संबंधी का। जब हमें अपनों से कुछ परेशानी होती है तो हमें बहुत व्याकुलता होती है, हम अपने को कैसे कंट्रोल करें?
अपनों से परेशानी होती है तो बहुत व्याकुलता होती है, ऐसे समय में अपने आप को कैसे कंट्रोल करें? बात सही है, दूसरों का आघात पर का आघात बड़े आसानी से सहा जा सकता है, पर अपनों का आघात बहुत मुश्किल होता है। पर मैं ऐसा कहूँगा, जब कभी भी ऐसा लगे कि ये आघात अपनों के द्वारा पहुंचाया जा रहा है, ये परेशानी अपनों के कारण है, तो उसे थोड़ा ये मान करके नज़रअंदाज करने का अभ्यास बना ले कि चलो अपने ही तो हैं। जब हम गैरों की परेशानी को झेल सकते हैं, अपनों को भी झेल लें। यदि उनके प्रति हम थोड़ा सकारात्मक होकर के चले तो अपनों की परेशानी को भी सहने में समर्थ बन सकेंगे। अगला।
अब मैं आमंत्रित कर रहा हूँ मुरैना से इंजीनियर पूजा जैन, जो प्रमाणिक ऐप में भी जिन्होंने काम किया है, अपने पिताजी वीरेंद्र जैन के साथ उपस्थित हों और अगले क्रम में तैयार रहेंगे नागपुर से श्रीमती सुनीता राजेंद्र जी जैन।
अगला। ओ।
इंजीनियर पूजा जैन जो हमारी प्रमाणिक ऐप की सक्रिय सदस्य, प्रमाणिक ऐप की सक-, समूह, प्रमाणिक समूह की सक्रिय सदस्य हैं। गुणायतन परिवार आज इस अवसर पर उनका सम्मान भी करना चाहेगा, तो मैं अनुरोध करता हूं हमारे कोषाध्यक्ष अनिल जैन साहब और श्रीमान प्रद्युम्न जी और श्रीमती पूनम जी आपका पूजा जैन का सम्मान करेंगी। चलिए आप अपना प्रश्न रखिए।
मुनिद्वय के चरणों में मेरा नमोस्तु। महाराज जी, प्रश्न ये है कि जिस तरह भरत चक्रवर्ती ने संसार में रहते हुए मतलब इतना अपने आप को विशुद्ध बना लिया कि कहते हैं कि वस्त्र उतारते उतारते ही उनको केवल ज्ञान हो गया, उस तरह से कलयुग में हम कैसे अपने आप को साधें, मतलब अपनी साधना रखें, किन सूत्रों का पालन करें कि हम अपना उद्धार कर सकें।
देखिए, पहली बात तो ये जो कहा जाता है कि भरत चक्रवर्ती को कपड़े उतारते उतारते केवल ज्ञान हो गया, ये बात सही है, लेकिन केवल कपड़े उतारते उतारते नहीं हुआ, कपड़ा उतारने के बाद केवल ज्ञान हुआ। और यहाँ तक पहुँचने के लिए उन्होंने अनेक भवों में तपस्या की, साधना की, तब आगे बढ़े। प्राय लोग ऐसा ही शॉर्टकट अपनाना चाहते हैं। भगवती आराधना में किसी ने ऐसा सवाल उठाया कि जिंदगी भर त्याग तप करने की झंझट में क्यों पड़े, भरत चक्रवर्ती की तरह अंत में जागे और सीधे अपना कल्याण कर ले, केवल ज्ञान कर ले। तो वहां जो जवाब दिया वो बहुत ध्यान देने योग्य है। वहां कहा, किसी महानगर के व्यस्ततम चौराहे पे दिन के बारह बजे यदि किसी अंधे को कोई निधान खजाना मिल जाए तो ये देखकर कि अंधे को खजाना मिल जाता है, मिल जाता है, अपनी आंखें फोड़ लेना कतई अच्छी बात नहीं मानी जाएगी। समझ गए? ये बाय चांस हो गया, इसलिए अंत में मैं वैराग्य धारण करूं ऐसा नहीं, मेरे अंदर राग आए नहीं, ये देखो। ठीक। अब एक जो दूसरी बात आती है उन लोगों के सामने जो गृहस्थी में फंस गए। हम तो गृहस्थी में फंस गए, अब तो फंस गए, हमारा रास्ता ही नहीं। मैं कहता हूं नहीं, हमारे 24 में से 19 तीर्थंकरों ने पहले गृहस्थी बसाई, फिर निकल कर सबका मोक्ष मार्ग खोला है। तो गृहस्थी के बाद भी मोक्ष मार्ग की पूरी संभावनाएं हैं। गृहस्थ बनो, दायित्व का पालन करो और फिर मोक्ष मार्ग में बढ़ो। ये पांच तीर्थंकरों की जो परिपाटी है वो अपवाद स्वरूप है। मैं तो ये कहता हूं तुम सब ब्रह्मचारी बन जाओ, बाल ब्रह्मचारी बन जाओ तो जैन धर्म यहीं रुक जाएगा, जैन ही नहीं बचेंगे, संतति का क्या होगा। इसलिए यदि कोई गृहस्थी में फंसा है तो व्याकुल ना हो, गृहस्थोचित कर्तव्यों का पालन करे, गृहस्थ धर्म का पालन करे। दान, पूजा, शील और उपवास उसके ये चार धर्म है। इस धर्म का अनुपालन करते हुए अपने जीवन में आगे चलकर मोक्ष मार्ग को अंगीकार करे और अपना कल्याण करे। हम्म।
इंजीनियर पूजा जैन का सम्मान गुणायतन कमेटी कर रही है। आप बेंगलोर में सेवारत हैं।
प्रमाणिक ऐप तो प्रमाणिक समूह का एक माध्यम मात्र है। प्रमाणिक समूह बहुत काम कर रहा है और इनमें इन जैसे लगभग डेढ़ सौ प्रोफेशनल्स काम कर रहे हैं और सब पूरी तरह स्वयं सेवा कर रहे हैं, एकदम निःशुल्क अपनी सेवाएं दे रहे हैं। इनमें प्रमाणिक पाठशाला भी चलती है, प्रवचनों पर भी काम करते हैं, बहुत बहुत सारे कार्य लोग करते हैं, बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं। मेरा बहुत बहुत आशीर्वाद। चलिए
ताली बजाकर करतल ध्वनि से आपका अभिनंदन करें, स्वागत करते हैं।
अगला
और अगले क्रम में प्रश्न के लिए उपस्थित हैं श्रीमती सुनीता राजेंद्र जी नागपुर।
अगला बोलो।
और अगले क्रम में उपस्थित आमंत्रित करता हूं कीर्ति मयंक सिंघई सागर।
कुंडलपुर के बड़े बाबा की जय। कुंडलपुर में विराजित पूरा समोसरण है महाराज जी। यहाँ प्रमाण सागर, अराय सागर महाराज जी को मैं नमस्ते करते हुए महाराज जी मैं ये बोलना चाहती हूँ, मेरा जन्म दमोह मध्य प्रदेश कुंडलपुर का है। महाराज जी मैं दमोह की होते हुए भी महाराज जी लेकिन समोसरण में नहीं जा पाई।
महाराज जी ऐसा लगता है कि मेरे जैसे अशुभ कर्म किसी के नहीं होंगे महाराज जी, कि दमोह का जन्म होते हुए भी मैं दमोह नहीं जा पाई महाराज जी। ऐसा मेरा क्या अशुभ कर्म होता है महाराज?
अब जो हो गया वो तो निकल गया, अभी भी समोसरण वही है, गया नहीं है, जल्दी से चले जाओ।
महाराज जी अभी तो यहाँ पे हैं।
जाओ, मोह छोड़ो, जल्दी जाओ, आशीर्वाद। चलिए अगला।
नमस्ते महाराज जी।
आपकी अनुमति से गुरुवर ऑनलाइन एक प्रश्न है। प्रकाश जी पाटनी, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष श्री दिगंबर जैन महासमिति अजमेर राजस्थान से, वो आपके चरणों में त्रिबार नमोस्तु करते हुए उनकी अपनी शंका है कि हम अपना जीवन ऐसा कैसे बनाएँ जहाँ किसी चीज की जरूरत ना हो और ना ही कुछ भी जरूरी हो, कृपया समाधान करें।
अपना जीवन कैसे बनाए जहाँ किसी चीज़ की ज़रूरत न हो और ना ही कुछ ज़रूरी हो। अगर व्यक्ति अपनी इच्छाओं को मोड़ दे, अपनी आवश्यकताओं को सीमित कर दे, तो ऐसा हो सकता है। संयम और संतोष हमारी इच्छाओं के नियंत्रण में बहुत बड़ा माध्यम है। आत्मसंयम लाएं, मन में संतोष रखें, तो हमारी ज़रूरतें सीमित होगी, हम इच्छाओं से मुक्त होंगे। और ये तब होगा जब हमारे हृदय में आत्मज्ञान होगा। आत्मज्ञान के बदौलत हम आत्म संयम और संतोष घटित कर सकते हैं। और जब ये चीज़ें होंगी तो बाकी चीज़ें अपने आप गैर ज़रूरी हो जाएगी और ऐसी दुविधाएं खत्म होगी। और
अगला ऑनलाइन प्रश्न है गुरुवर, उगम लता गंगवाल, मदनगंज, किशनगढ़, ट्रस्टी गुनायतन, आपके चरणों में त्रिबार नमोस्तु करते हुए निवेदित करते हैं कि सत्य कड़वा क्यों होता है? कुछ लोग तो झूठे ही होते हैं, वे हमेशा झूठ में ही खुश रहते हैं, ऐसा क्यों? कृपया मेरी शंका का समाधान करें।
सत्य कड़वा क्यों होता है? झूठे होते हैं, झूठ में ही खुश क्यों होते हैं? देखिए, कभी जो औषधि होती है ना, वो कड़वी होने पर भी लेनी पड़ती है। लेकिन यदि कड़वी औषधि है फिर भी वो स्वास्थ्य दे रही है तो स्वीकार्य होती है। गुरुदेव ने एक बहुत अच्छा हाइकू लिखा है, कटु प्रयोग उन्हें भी रुचता, उन्हें रुचता जिन्हें आरोग्य पाना।
कटु प्रयोग उन्हें रुचता जिन्हें आरोग्य पाना। अगर तुम्हें स्वस्थ होना है तो कड़वी दवाई खाने के लिए तैयार होना पड़ेगा। जिस व्यक्ति के जीवन में धर्म के प्रति सच्ची निष्ठा है, उसके लिए सत्य का प्रयोग कभी कटु नहीं होगा। वो कटु भी उसके लिए औषधि बनेगी। पर जिन्हें केवल असत्य की मिठाई खाने की आदत है, वो कल बदहजमी के शिकार बनेंगे और ऐसी दुर्वस्था होगी कि खाने लायक भी न बचेंगे। इसलिए अपने जीवन की धारा को ठीक दिशा में बढ़ा करके चले और सदैव सत्य के मार्ग में स्थिर रहते हुए चले, ताकि हम अपने जीवन के पथ को प्रशस्त कर सके।